So hello friends and welcome to the new video. So friends, सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आज थी आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी। दो इंपॉर्टेंट क्या बोलते हैं नोटिफिकेशन है जो ट्रेडर्स को एंड क्या बोलते हैं इन्वेस्टर्स को मोर ऑफ इम्पैक्ट करने वाले हैं। पहला, अपने को पता था कि 50 बेसिस पॉइंट से इंटरेस्ट रेट बढ़ने वाला है और मार्केट ने उसको क्या बोलते हैं सही तरीके से एब्जॉर्ब भी किया और मार्केट ने बहुत ज़्यादा हाइप भी नहीं दिखाई। एक नॉर्मल साइडवेज की मूवमेंट आज देखने को मिली है। सेकेंड, थोड़ा सा जो सीरियस मैटर है वो क्या है कि जो जीडीपी की ग्रोथ है, ये लोग फोरकास्ट करके ये चल रहे हैं कि आने वाले दो क्वार्टर में, इस साल के आने वाले दो क्वार्टर में और 2023 के फर्स्ट क्वार्टर में थोड़ा सा डाउन साइड जाने वाला है, है ना। 2023 के सेकेंड क्वार्टर से लोग मान के चलते हैं कि मार्केट क्या बोलते हैं, मतलब सॉरी जीडीपी आपकी अपसाइड क्या बोलते हैं रैली करे। अब देखिए, टेंशन अपने को नहीं है, सीरियस मैटर अपने लिए नहीं है, because हम लोग ट्रेडर्स हैं। अब ट्रेडर्स का क्या होता है कि मार्केट ऊपर जाए या फिर मार्केट नीचे जाए, पैसा दोनों साइड से बनता है। सो आपको कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। और फ्रेंड्स हाँ, आगे जाने से पहले मैं देख रहा हूँ कि बहुत लोग वीडियो को लाइक नहीं करते हैं और कमेंट भी आप लोग नहीं करते हैं एंड वीडियो को शेयर भी नहीं करते हैं, इसीलिए थोड़ा सा ग्रोथ होने में प्रॉब्लम आ रही है। तो आप लोग क्या करिए, वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसी लगी। कोई अगर क्वेरी भी है आपकी तो आप मुझे कमेंट करके बताइए, मैं पूरी टीम के साथ आपको रिप्लाई करने की एक एक जन की क्या बोलते हैं पूरी कोशिश करता हूँ। तो सभी लोग वीडियो को लाइक, कमेंट एंड सब्सक्राइब अभी कर दीजिएगा, है ना, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। उसके बाद Telegram Channel free है, आपको डेफिनेटली यहाँ पे ज्वाइन कर लेना है। यहाँ पे मैंने, अगर मैं आपको दिखाऊँ, एक सेकंड में आपको मैं दिखाता हूँ। अगर आप देखेंगे तो मैंने 38,000 की पुट दी थी 335 पे, और अगर मैं आपको लास्ट में दिखाऊँ तो उस पुट ने हाई पता है कितना बनाया है, उस पुट ने हाई बनाया है 458 का। तो 335 से 458 लगभग 130 पॉइंट की मूवमेंट आपको पुट में देखने को मिली है। तो अगर आप ज्वाइन करेंगे तो आपको भी बेनिफिट होने वाला है। वैसे हम लोगों ने बात क्या की थी, बात हुई थी कि 17,410 को क्रॉस करेगा तो 17,490 का लेवल हम लोगों को निफ्टी में देखने को मिलेगा। अब जैसा कि मैंने आपसे बता रखा है कि मार्केट आज का तो साइडवेज गया क्योंकि कल एक्सपायरी भी थी और मार्केट कहीं ना कहीं जो रिजल्ट था मॉनेटरी पॉलिसी का उसको भी पहले से एक्सपेक्ट करके चल रहा था। अब अगर आप देखेंगे तो 17,410 का लेवल यहाँ क्रॉस हुआ, निफ्टी ने हाई बना दिया 17,474, तो 60 पॉइंट, 60 पॉइंट की मूवमेंट हमें अपसाइड में देखने को मिली है। मैंने बोला था 17,490 का, तो 30 पॉइंट से रह गया है। बट अगर आपको 50-60 पॉइंट इंडेक्स में मिलते हैं तो बहुत बढ़िया टारगेट है ना। अगर प्रॉफिट बुक नहीं कर पाते हो तो कम से कम उसको लॉस में कन्वर्ट मत कीजिए। अगर आप देखेंगे तो आपको यहाँ पे रेजिस्टेंस दिख रहा है, तो कुछ ना कुछ क्वांटिटी तो आपको यहाँ पे निकाल देनी चाहिए। और फ्रेंड्स अगर आप देखेंगे तो मार्केट एक रेंज में चल रहा है, है ना। इस साइड को हम लोग मार्क कर लेते हैं अप साइड से और इसको हम लोग मार्क कर लेते हैं डाउन साइड से।
अब मार्केट ने अगर क्लोजिंग देखें तो सपोर्ट के पास किया है। अगर मंडे को इस सपोर्ट को ब्रेकडाउन करेगा तो बढ़िया डाउन साइड की रैली देखने को मिलेगी। सो मंडे का जो Trading सेशन है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। सो फ्रेंड्स, अगर हम लोग ऑप्शन चेन की बात करें तो 17,500 पे सबसे बढ़िया कॉल राइटर्स पड़े हुए हैं। मतलब 17,500 का जो लेवल है वो कहीं ना कहीं रेजिस्टेंस का काम करने वाला है। ये आपका हो गया 17,500 का लेवल। पिछले Trading सेशन में फोर्थ अगस्त को देखिए टच करके यहाँ से ह्यूज सेल ऑफ आया था एक्सपायरी के दिन, है ना। और इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो सपोर्ट साइड में कुछ बहुत बड़े मेजर सपोर्ट निकल के नहीं आते हैं। तो अगर मार्केट अगले वीक डाउन साइड का थोड़ा सा भी सेंटिमेंट पकड़ेगा ना तो मे बी आपको बढ़िया डाउन साइड की रैली देखने को मिलेगी, because वैसे भी मार्केट एक स्ट्रेट रैली दिखा चुका है। चलिए हम लोग लेवल्स देख लेते हैं निफ्टी में। सो फ्रेंड्स, अगर हम लोग क्लोजिंग देखेंगे मार्केट की तो लगभग अपने ओपनिंग के पास ही दिखा रहा है। अब अगर हम लोग मंडे की बात करें तो मंडे को अगर आपका निफ्टी 17,440 के लेवल को क्रॉस करता है तो केवल एक टारगेट निकल के आता है and that target will be 17,500 का एक साइकोलॉजिकल लेवल। स्टॉप लॉस आप क्या रखेंगे? स्टॉप लॉस आप रखेंगे 17,400 का एक स्विंग लो। वहीं पे डाउन साइड में मुझे बड़े टारगेट्स देखने को मिलते हैं बिकॉज मार्केट इस वीक बहुत बढ़िया रैली दिखाया है और पिछले वीक भी बहुत बढ़िया रैली दिखाया था। सो अगर आपका क्या बोलते हैं निफ्टी 17,340 के नीचे क्रॉस करता है डाउन साइड में, सो 17,260 एंड 17,220 या फिर 17,200 आप मान सकते हैं, दो टारगेट्स आपके निकल के आने वाले हैं। आप स्टॉप लॉस क्या रखेंगे? अगर आप 17,340 के नीचे सेल करेंगे तो यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस आने वाला है 17,375, 17,380 का एक स्विंग आई। और फ्रेंड्स, बैंक निफ्टी का एनालिसिस करने से पहले जितने लोगों ने NiyoX में अकाउंट ओपन नहीं कराया है, ये बैंक अकाउंट है, digital saving bank account, video के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ से अकाउंट ओपन करा सकते हैं। देखिए, ये उनके लिए ज़्यादा प्रेफरेबल है जिनके पास अभी स्ट्रैटेजी परफेक्ट नहीं है, वो सही से माइंडसेट को बिल्ड नहीं कर पाए हैं और फंड आइडियल पड़ा है। इससे क्या होता है ना, कभी-कभी आपका माइंड थोड़ा सा डिस्ट्रैक्ट हो जाता है, अब आप बड़े ट्रेड ले लेते हैं और बड़ा लॉस हो जाता है अपनी कैपिटल पे, जो कि आपके रिस्क के हिसाब से क्या बोलते हैं सही नहीं है। सो जो आइडियल फंड है उसको निकाल के आप यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको अप टू सेवन परसेंट का इंटरेस्ट रेट मिलता है। सो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ से अकाउंट ओपन कर सकते हैं। अब फ्रेंड्स चलिए हम लोग बात करेंगे बैंक निफ्टी की। तो बैंक निफ्टी में एक गैप अप ओपनिंग देखने को मिली, स्मॉल गैप अप था। उसके बाद स्लोली स्लोली धीरे धीरे एक बहुत इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के पास गया है, है ना। अब ये रेजिस्टेंस 38,150 का मैं मार्क करके रखा था और यहीं पे मैंने क्या बोलते हैं पुट दी थी, है ना। और उसी पुट ने बहुत बढ़िया रैली डाउन साइड की दिखाई। जब जैसे मतलब बैंक निफ्टी नीचे आया तो हम लोग की पुट क्या हुई, बढ़ी, बहुत बढ़िया 130 पॉइंट का पुट में प्रॉफिट हुआ है। सो इसीलिए बोलता हूँ कि आप Telegram Channel को ज़रूर ज्वाइन कीजिए बिकॉज वहाँ पे मैं लाइव मार्केट में भी अपडेट करता रहता हूँ। उसके बाद क्या हुआ, मार्केट ने इस रेजिस्टेंस को टच किया, मेजर रेजिस्टेंस था वन टू लगभग थ्री एंड फोर, और यहाँ से आपको एक बढ़िया डाउन साइड की रैली देखने को मिली है। और क्लोजिंग अगर आप देखेंगे तो लगभग ओपन के पास ही देखने को मिलती है, थोड़ा सा उससे ऊपर है ना, more of a range bound to upside का मोमेंटम है। हम लोगों ने डिस्कस क्या किया था कि अगर बैंक निफ्टी 37860 के लेवल को क्रॉस करेगा तो हम लोग का टारगेट क्या होगा, 38,000 एंड 38,150। अब अगर आप देखेंगे तो जैसे ही बैंक निफ्टी ने 37,860 के लेवल को क्रॉस किया, जो कि यहाँ पे किया है, है ना, और हाई कितना बनाया 38,150 के करीब, तो जो भी हम लोग के दोनों टारगेट थे बहुत आसानी से यहाँ पे अचीव हुए हैं। अभी भी फ्रेंड्स अगर हम लोग ऑप्शन चेन में देखेंगे तो 38,000 का जो लेवल है वो कहीं ना कहीं एक बहुत इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम करेगा, और अगर आप क्लोजिंग देखेंगे तो 38,000 के नीचे ही देखने को मिल रही है। सो ये क्या बोलते हैं आपका रेजिस्टेंस साइड में 38,000 का लेवल है, और डाउन साइड में अगर आप देखेंगे तो बहुत बड़ी बड़ी विक्स नहीं है। इसका मतलब क्या है कि डाउन साइड के लिए जो मार्केट है वो थोड़ा सा तैयार हो रहा है। तो चलिए हम लोग बैंक निफ्टी के लेवल्स देख लेते हैं। सो देखिए फ्रेंड्स, अगर मैं बैंक निफ्टी में डाउन साइड की बात करूं, बिकॉज मैं डाउन साइड में बढ़िया मूवमेंट मुझे लग रहा है कि देखने को मिलेगी, तो 37,800 के नीचे अगर मार्केट ट्रेड करना चालू करता है बैंक निफ्टी तो हम लोग पुट बाइंग करेंगे, पुट की पोजीशन सब बनाने वाले हैं। 37,900 का आपका स्टॉप लॉस होने वाला है। 37,670 एंड 37,600 के दो टारगेट्स आपके निकलने वाले हैं। जब भी पहला टारगेट अचीव होगा, दिल पे हाथ रख के 90%, 80%, 70% क्वांटिटी आपने बुक कर लेनी है। ये जो रेंज है ना बिटवीन 37,900 एंड 37,820, ये 80-100 पॉइंट की रेंज ऐसी है जहाँ पे आप ट्रेड नहीं करने वाले हैं। ऐसा नहीं कि मैं आपको कुछ भी बता दूं और आपका लॉस हो जाए, है ना। सो लेवल इंपॉर्टेंस मार्क करके आपको Trading करनी है। अब देखिए फ्रेंड्स, बैंक निफ्टी में मैं कहीं पे भी अपसाइड का ट्रेड नहीं देखता हूँ, डाउन साइड का देखता हूँ, अपसाइड का नहीं, बिकॉज यहाँ पे भी रेजिस्टेंस है, फिर यहाँ पे भी रेजिस्टेंस है, फिर यहाँ पे भी रेजिस्टेंस है। तो इतने सारे रेजिस्टेंस होने के बाद कोई अर्जेंसी नहीं होनी चाहिए कि मैं मंडे को ज़बरदस्ती ट्रेड लेके लॉस करूँ, है ना। तो अपसाइड का नो ट्रेड, अपसाइड का हम लोग कोई भी ट्रेड नहीं लेने वाले हैं। हाँ, एक कंडीशन और क्या हो सकती है, मार्केट इसी फ्लो में यहाँ चला जाए, अगर 38,100 या फिर 150 के पास जाता है, अगर वहाँ पे आपको कोई बियरिश मोमेंटम कैंडल मिलती है in 5 minute time frame, तो आप क्या करेंगे, फिर से पुट बाइंग कर सकते हैं। दो टारगेट्स आपके होने वाले हैं। पहला टारगेट आप रखेंगे 38,000 का, सेकेंड टारगेट आप रखेंगे 37,900 का। स्टॉप लॉस आप क्या रखेंगे, जहाँ पे भी आपकी एंट्री बनती है जो बियरिश मोमेंटम कैंडल है, जैसे शूटिंग स्टार, ग्रेवस्टोन डोजी या फिर बियरिश एंगल्फिंग, उस कैंडल का हाई, उसमें 10 पॉइंट का बफर स्टॉप लॉस में ऐड करके आपको स्टॉप लॉस लगाना है। इसके साथ अगर market gap up and gap down होता है तो आपको स्ट्रैटेजी चेंज करनी पड़ेगी, जो कि मैं लाइव मार्केट में आपको अपडेट करता हूँ मॉर्निंग में। सो डेफिनेटली आप Telegram को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सो फ्रेंड्स, आज हम लोग का फिफ्थ अगस्त और आज है हम लोग के Complete Pro Trader Course की रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट। तो जितने लोग अभी भी इंटरेस्टेड हैं, बहुत लोग बोल रहे थे सर थोड़ी सी डेट एक्सटेंड कर दो, सो वो मैंने एक्सटेंड कर दिया है, बट आज लास्ट डेट है। क्या क्या हम लोग कवर करेंगे मैं आपको एक ओवरव्यू बता देता हूँ। Basics of stock market, trading strategies, लाइव मार्केट की कैसे हम लोग स्ट्रेटजी अप्लाई करते हैं लाइव मार्केट में, अगर आप ऑफिस जाते हैं तो आपको कौन सा सिस्टम फॉलो करना चाहिए, स्कैल्पिंग कैसे करनी है, एक दिन पहले स्टॉक सिलेक्शन कैसे करना है, Trading साइकोलॉजी जहाँ पे सबसे ज़्यादा लोग फेल होते हैं, Trading साइकोलॉजी को मैं आपको मास्टर करना बताऊंगा, रिस्क एंड मनी मैनेजमेंट मैं आपको बताने वाला हूँ, और साथ में एक्सपायरी की स्ट्रेटजीज ऑप्शंस में और बैंक निफ्टी की ऑप्शन स्ट्रेटजीज एंड साथ में thirty day challenge to improve your trading. अगर आप यहाँ पे हैं तो आप यहाँ पे जाएंगे, उस चैलेंज से बहुत ज़्यादा आपकी हेल्प होने वाली है। बहुत लोग बहुत अच्छा कंसिस्टेंसी दिखा रहे हैं in trading by the course. So जितने लोग इंटरेस्टेड हैं आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। और साथ में फ्रेंड्स जैसा कि मैंने बताया, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसी लगी। एक चीज़ और सरप्राइज़ क्या है, गुड न्यूज़ है। गुड न्यूज़ ये है कि मैं एक कैंडल स्टिक्स पैटर्न का पूरा कोर्स लाने वाला हूँ। मे बी सैटरडे या फिर संडे में अपलोड हो जाएगा। पिछले you can say one and half डेढ़ हफ्ते से बना रहा हूँ और बहुत बढ़िया है। मैंने बहुत सही एग्जाम्पल्स के साथ uh, क्या बोलते हैं कोर्स को बनाया है, आपको बहुत बढ़िया हेल्प होने वाली है, तो उस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Till then thank you so much guys for watching this video. Happy weekend and bye bye.